आपका Veterinary Classes YouTube channel के इस एपिसोड में मैं हार्दिक अभिनंदन करता हूं। नए प्रैक्टिशनर का ये सवाल है कि हम इंट्रावेनस कैसे लगा सकते हैं गाय में, तो इस पर आप एक प्रैक्टिकली वीडियो बनाइए। तो गाइज़ आज मैं पूरे प्रैक्टिकली वीडियो लेकर आया हूं कि कैसे आप गाय को जुगुलर वेन में आईवी इंजेक्शन लगा सकते हैं, वो भी बहुत ही आसानी से। और इसी तरह की प्रैक्टिकली वीडियोस देखने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक शेयर करें। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि कैसे हम आईवी लगा सकते हैं। तो देखिए, गाय को जुगुलर वेन में और ईयर वेन में हम आईवी दे सकते हैं, लेकिन हमेशा ही जुगुलर वेन में देने की कोशिश की जानी चाहिए। अब यहाँ पे बात करते हैं कि नई स्टेराइल निडल और सिरिंज का ही हमेशा जब हम आईवी इंजेक्शन लगाते हैं तो इस्तेमाल करें और वही इंजेक्शन आईवी दें जिस इंजेक्शन का रूट इंट्रावेनस है, ठीक है। अब बात करते हैं कि कैसे हम गाय को आईवी इंजेक्शन लगा सकते हैं। तो देखिए, आईवी इंजेक्शन लगाने के लिए जो जुगुलर वेन होती है उसको क्या करना है कि नीचे अंगूठे से दबाना होता है। ये देख सकते हैं आप, जैसे वीडियो में आप देख पा रहे हैं, तो इस तरह से जो जुगुलर वेन को आप दबाते हैं, दबाने के बाद ये देख सकते हैं प्रोमिनेंट आ गई, तो निडल को तुरंत से अंदर की ओर डालिए। डालने के बाद फिर जो सिरिंज है उससे इंजेक्शन को पीछे खींचिए, तो देख सकते हैं आप ब्लड आ रहा है, हमारा जो इंजेक्शन है वो सीधा जुगुलर वेन में जा रहा है, ये देख सकते हैं आप। तो इस तरह से आप धीरे धीरे करके जुगुलर वेन में जो इंजेक्शन है वो आप लगा सकते हैं। बिल्कुल धीरे धीरे लगाना है और फिर धीरे से निडल को बाहर निकाल लेना है। निकालने के बाद ये भी चेक करना है कि निडल निकालने के बाद कहीं जुगुलर वेन से जो ब्लड है वो तो बाहर नहीं निकल रहा है। और यहाँ पर आप किसी एंटीसेप्टिक लोशन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो दूसरा तरीका ये भी आईवी लगाने का कि पहले आप निडल लगाएं, निडल लगाते हैं तो फिर ब्लड बाहर आता है, फिर ब्लड बाहर आता है तो उसके बाद आप सिरिंज लगाते हैं, फिर आप इंजेक्शन लगाते हैं। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि पशु का जो ब्लड है वो लॉस होता है और जो हमारे हाथ हैं वो भी खून से ख़राब हो जाते हैं। ये तरीका बेस्ट है। जैसे ही हम जुगुलर वेन को प्रोमिनेंट करते हैं, प्रोमिनेंट करने के बाद निडल अंदर घुसाते हैं और फिर सिरिंज से इंजेक्शन को पीछे की ओर खींचते हैं, ब्लड आ गया तो हमारा जो इंजेक्शन है वो सही जा रहा है। फिर धीरे धीरे करके जो भी आपके पास इंजेक्शन है उसको आप लगा लीजिए, कोई टेंशन वाली बात है नहीं। इस तरह से आप जो है गाय भैंस भेड़ बकरी में आईवी इंजेक्शन को दे सकते हैं। सो गाइस, इसी तरह की प्रैक्टिकली वीडियोस देखने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। किसी भी तरह का डाउट आता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बता।